हे फ्रेंड्स तो क्विक रिव्यू में बात करते हैं फाइनली थिएटर में देखी गई फिल्म, जिसे देखने के लिए ज्यादा ऑडियंस आई ही नहीं थी, क्योंकि ज्यादातर तो ऑडियंस को पता ही नहीं कि इस Dobaaraa नाम की भी कोई फिल्म निकल कर आई है। ऊपर से पहले ही ट्रेलर में ये बात पूरी तरीके से लोगों को पता भी चल गई कि ये फिल्म असल में नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई I think Spanish series Mirage की ऑफिशियल रीमेक है, जिसे अगर आपने देखा है तो फिर ये फिल्म आपको उस लेवल में क्या नया प्रेजेंट करती है क्या नहीं, उसी की बात मैं इस वीडियो में करूंगा। और अगर आप ये सोचकर बैठे हो कि क्या आपको ये फिल्म थिएटर में जाकर देखनी भी चाहिए या नहीं, तो मैं आपके सामने ऑप्शन इसी बात को क्लियर कर कर दे देता हूं कि ये रिव्यू मास ऑडियंस के लिए बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि उनकी नजर में ये फिल्म सीधे सीधे डी की कैटेगरी डिजर्व करती है, जिससे उन्हें कोसों दूर रहना चाहिए। बाकी रही बात क्रिटिक्स की, तो उनकी भी नजर में इस फिल्म को इतना ज्यादा अच्छा प्यार मिलने वाला है नहीं, यानी कि उनकी भी नजर में ये फिल्म बी माइनस की कैटेगरी डिजर्व करती है, जिनसे हटकर अब सीधे बात करते हैं इस फिल्म की कहानी की। तो जो चीज हमें इसके ट्रेलर में भी बहुत ही अच्छी तरीके से पता चल जाती है कि इस फिल्म का कॉन्सेप्ट एक टाइम लूप पर बेस है, जिसमें तापसी पन्नू का कैरेक्टर अंतरा ने छेड़छाड़ कर कर बहुत ही बड़ी मुसीबत मोल ले ली है, क्योंकि उसका जो कनेक्शन पास्ट से बना था उसका इफेक्ट सीधे उसके फ्यूचर पर हुआ है, जिसे अब वो कैसे ठीक करती है। और हाँ, नहीं भी वही सारी की सारी डिटेल ये फिल्म आपको देती भी है और नहीं भी, क्योंकि एंडिंग कंफ्यूजिंग है जो बहुत कुछ आप पर भी छोड़ देती है। इसके अलावा मैं ये बात भी कहूंगा कि ये फिल्म रीमेक के नाम पर भले से ही कई सारे पोर्शंस में फ्रेम बाय फ्रेम रीमेक क्यों ना हो, लेकिन इसमें खुद की भी क्रिएटिविटी डालकर अनुराग कश्यप ने यही बताया है कि ये उनकी खुद की फिल्म है, जो कि सॉरी टू से इस बार उनके पूरे फ्लेवर को मिस कर देती है। यानी आपको किसी भी एंगल से ये नहीं लगता कि ये फिल्म अनुराग कश्यप ने डायरेक्ट की है। और अब अगर उनकी खामियों की बात की जाए तो इस फिल्म की सबसे बड़ी खामी यही है कि एक ऐसे टॉपिक पर फिल्म बनाना जो आउट ऑफ द बॉक्स है भी नहीं, और ऊपर से चैलेंज। बॉलीवुड में इस तरीके की फिल्में बहुत ही ज्यादा कम बनती है, और जो बनती भी है उन कंटेंट में तो उस लेवल का बिल्कुल भी दम नहीं होता। और ऊपर से ये कंटेंट है रीमेक, जिसके ओरिजिनल वर्जन को भी देखकर आप यही कहोगे कि इस तरीके के टॉपिक को तो बॉलीवुड वालों को बिल्कुल भी रीमेक नहीं करना चाहिए था। खैर, लेकिन अब जो हो गया है उसे बदला तो नहीं जा सकता। जिनमें से एक और खामी है इस फिल्म को थिएटर में रिलीज करना, जिसके ट्रेलर का कंटेंट बनने तक ये बात आपको बहुत ही अच्छी तरीके से पता रहेगी कि इस तरीके का कंटेंट अब आज की तारीख में तो थिएटर में बिल्कुल भी नहीं चलते, लेकिन फिर भी मेकर्स ने रिस्क लेते हुए इस फिल्म को थिएटर में रिलीज किया है, जिस पर मेरी ऑनेस्टी तो यही रहेगी कि मुझे लगता है कि आपको थिएटर जाकर इस फिल्म को समय देना चाहिए, बल्कि ये फिल्म घर पर बैठकर देखने जैसी है, यानी किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर, जिसमें बजट के नाम पर जितने भी पैसे खर्च किए गए हैं वो है फिल्म के काफी अच्छे से विजुअल्स और हाँ, कलर करेक्शन के साथ साथ सिनेमेटोग्राफी भी, जो कहीं ना कहीं इसकी एक और दुश्मन भी बन जाती है, क्योंकि पास्ट और प्रेजेंट की इस टाइमलाइन में सिर्फ एटमोस्फियर ही चेंज होता है, बल्कि लोकेशन बिल्कुल भी नहीं, जिसे देखकर बस आप इसी चीजों को लेकर कंफ्यूज होते हो कि ये फिल्म पास्ट को प्रेजेंट की टाइमलाइन के साथ क्यों दिखा रही है। ऊपर से फिल्म तो कंफ्यूजिंग है ही, जिसे मेकर्स को और भी ज्यादा आसान बनाते हुए बाकी दूसरी ऑडियंसेस को भी ग्रैब करना चाहिए था, ताकि इस कॉन्सेप्ट को उन ऑडियंस को भी बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया जा सके जो इस फिल्म को देखने के बाद थिएटर से बाहर निकलने तक तारीफ करे। लेकिन जब वैसी ही ऑडियंस को आप पूरी तरीके से इग्नोर कर कर इस तरीके का कंटेंट बनाओगे तो रिजल्ट अनफॉर्चुनेट थिएटर में तो बिल्कुल भी नहीं मिलता है। इसलिए मैंने कहा कि ये फिल्म थिएटर नहीं बल्कि ओटीटी रिलीज ही चाहती थी। जिनमें अब बात कर लेते हैं एक्टिंग की, तो सभी एक्टर्स की परफॉर्मेंस अच्छी है, बट अनफॉर्चुनेट तापसी पन्नू की बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि वो अपने सेम एक्टिंग के पैटर्न को फॉलो करते हुए यहाँ भी बिल्कुल सेम ही एक्टिंग दे रही है।
जो हो सकता है कि कई लोगों को आउट ऑफ द बॉक्स लगे, बट अनफॉर्चुनेट अब मैं उनकी इस तरीके की एक्टिंग को देखकर पक गया हूँ, जिसमें अगर वो अब कुछ नया नहीं करती है तो फिर मुझे लगता है कि उनका करियर बॉलीवुड में और भी काफी ज्यादा लंबा चलेगा। इनफैक्ट हालत अभी से ही खराब है, सिर्फ उनकी ही नहीं बाकी दूसरे बड़े से बड़े स्टार्स की भी, जिसमें ये फिल्म थिएटर में उतना बड़ा इम्पैक्ट तो नहीं डाल पाएगी। और जिन्हें फिल्म समझ आई है वो लोग घंटों बैठकर आपको बस यही समझाने के पीछे लगे रहेंगे कि ये कितनी बड़ी मास्टरपीस फिल्म थी, जिसे ऑडियंस ने सही टाइम पर बिल्कुल भी नहीं पहचाना। वेल ये चीज तब होती जब ये आइडिया खुद अनुराग कश्यप के दिमाग से निकल कर आता, या फिर कहूँ उन राइटर्स के जिन्होंने असल में इस फिल्म का as a writer original concept को देखकर लिखा है। बस कुछ चेंजेस करने से ये फिल्म थोड़ी बहुत बच जाती है और मेरी नजर में वन टाइम वॉच की कैटेगरी में आती है। और जिन लोगों ने अगर ओरिजिनल कंटेंट नहीं देखा है तो उनके लिए ये फिल्म मैं दावे के साथ तो कह सकता हूँ कि आउट ऑफ द बॉक्स और बहुत ही अच्छी खासी फिल्म मानी जाएगी, जिनमें मास ऑडियंस बिल्कुल भी इंक्लूड नहीं होती। इसलिए अगर आपने ओरिजिनल वर्जन नहीं देखा है तो ये आपके लिए मस्ट वॉच बनती है और देखी हुई ऑडियंस के लिए बिल्कुल भी नहीं। लेकिन फिर भी आप इसे अनुराग कश्यप के नाम पर एक ट्राई दे ही सकते हो, जैसा मैंने दिया है। जिनसे हटकर मैं अब इस फिल्म को अपनी कैटेगरी में रखूं तो मैं इस फिल्म को अनफॉर्चुनेट बी माइनस की कैटेगरी में रखूंगा। बाकी आप समझदार हो कि अब आपको आपका समय इस दो घंटे की लेंथ की फिल्म को देना भी चाहिए या नहीं, जिसमें कई सारे पार्ट्स को काटकर इस फिल्म को फास्ट पेस का बनाया जा सकता था, जो कि अब भी है, लेकिन फिर भी ऑडियंस बीच बीच में तो बोर होती ही है। जिसे लेकर अब आप अपनी राय मुझे कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा, क्योंकि अब वक्त है इस वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। बाकी मैं हूं अजीज, मिलूंगा आपसे जल्द ही दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.